पूरे वेतन पे pension मिलनी चाहिए, ये पहले से लिखा था, बाद में इन्होंने निकाल दी वो चिट्ठी। फिर उसके लिए कोर्ट में लोग गए, कोर्ट ने निर्णय दिया, पेंशनरों के पक्ष में कोर्ट ने निर्णय दिया है supreme court ने कि इनको ये हायर pension, क्योंकि वो ज़्यादा पैसे भर रहे तो ज़्यादा pension मिलना वाजिब है।
हमने वादा किया है और कल हमने घोषणा कर दी है। कुछ लोग कहते हैं कमीशन बनाया, ये कोई पे कमीशन नहीं बनाया, ये सिर्फ ये जो हमने निर्णय किए हैं, बहुत बड़ा निर्णय इस सरकार ने किया है। ये सरकार आपका हौसला बुलंद देखना चाहती है, ये सरकार आपके सुखों की चिंता करने वाली सरकार है।
ईपीएस के लाखों pension धारकों की pension को लेकर बड़ी खुशखबरी जारी। EPS pension के कैलकुलेशन को लेकर पंद्रह हजार रुपये वाले जो सैलरी वाले कर्मचारी है उनकी अट्ठावन साल की उम्र के बाद कितनी मिलती है pension, उसको लेकर भी जो कैलकुलेशन है वो आपको दिखाएँगे। साथ ही आपकी pension जुड़ी बहुत ही बड़ी जानकारी बताई जा रही है कि जो ईपीएस के पैंसठ लाख pension धारक हैं उनकी pension को लेकर नए नियम भी जारी हो चुके हैं। साथ ही ईपीएस की बढ़ोतरी को लेकर भी जानकारी मिली है कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ के द्वारा आपकी pension की बढ़ोतरी को लेकर बड़ी जानकारी बताई जा रही है। तो क्या आपकी pension में बदलाव हुए हैं, जिसमें कि minimum pension, DA, higher pension, medical की सुविधा को लेकर जो pension की मांगे हैं चार सूत्रीय, उन मांगों को लेकर बड़ी जानकारी बताई जा रही है। तो अब आपको कौन सी यानी कि सुविधाएँ देखने को मिलेगी, कितनी बढ़ेगी minimum pension, कौन से pension को हायर सुविधा मिलेगी, मेडिकल की सुविधा मिलेगी, तो इन तमाम जानकारी को जानेंगे। साथ ही जो अट्ठावन साल से अधिक उम्र वाले pension धारक हैं उनके यानी कि pension का कैलकुलेशन को लेकर भी बड़ी जानकारी मिली है। तो यह सारी जानकारी वीडियो में आगे बताएँगे। साथ ही बात करेंगे कि केंद्रीय कर्मचारियों को इकतीस जनवरी के बाद डीए में होगा बदलाव के बाद यानी कि जो डीए आपका बढ़ेगा वो कितना बढ़ेगा, जिसके बाद डीए शून्य होगा या फिर नहीं, तो इसके बाद इस तरीके से बढ़ाई जाएगी कर्मियों की बेसिक सैलरी। अगला यानी कि बड़ा ऐलान बताया जा रहा है आपकी ईपीएफओ की pension ईपीएस को लेकर। तो यह सारी जानकारी वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेगी। आज दिन भर की जो महत्वपूर्ण जानकारी है, जो ईपीएस के pension धारक के ओपीएस से जुड़े pension धारक मांग करें, जो एनपीएस के pension धारक के केंद्रीय कर्मचारी उनका डीए को लेकर आज दिन भर की छोटी बड़ी सभी खबरें इस वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेगी। तो वीडियो अंत तक देखने का साथ ही अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करके रख दीजिएगा, ताकि नई आपकी pension जुड़ी ताजा जानकारी सबसे पहले आपको देखने को मिलेगी। तो वैसे में अगर बात करें ईपीएस की pension को लेकर, इस तरह की जानकारी मिल रही है कि ईपीएफओ से एक नोटिस जारी हुआ है और आपकी EPS pension है जो आपको आठ हजार पाँच सौ प्लस डीए की राशि मिलेगी और सीबीटी का भी फैसला इसको लेकर बताया जा रहा है। और आज ईपीएफओ ने यह बहुत बड़ा फैसला किया है। तो सच में क्या ईपीएफओ के द्वारा ऐसी कोई घोषणा हुई है या फिर नहीं, तो ये जानकारी किस हद तक आपके लिए सही होने वाली, इसकी भी आगे पुष्टि होने वाली कि आखिर ये खबर किस हद तक ईपीएस के पैंसठ लाख pension धारक उनके लिए सही होने वाली है और उनका क्या आठ हजार पाँच सौ प्लस डीए का pension है मिनिमम वो लागू होने वाला है या फिर नहीं। तो कर्मचारियों के लिए क्या गुड न्यूज बताई जा रही है आठ हजार पाँच सौ रुपए को लेकर। तो कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के ग्राहकों के लिए अच्छी खबर भी बताई जा रही है कि supreme court के फैसले से कर्मचारियों की pension योजना में कम से कम आठ हजार पाँच सौ रुपए तक की बढ़ोतरी हो सकती है, इस तरह की आशंका की जा रही है। लेकिन कंफर्म स्पष्ट यह फैसला आपकी pension को लेकर जारी नहीं हुआ है।
सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से उन ईपीएफओ के केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी में कितनी बढ़ोतरी होगी? कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने निजी क्षेत्र में जो काम करने वाले लाखों कर्मचारी, उनके मेल जो आपका मूल वेतन की बात करें, जो आपका एक्चुअली सैलरी है, जिसमें पर आपको पंद्रह हज़ार रुपये की सीमा तय की जाती है, जिसके अनुसार यानी कि दो हज़ार चौदह के बाद आपको pension मिलती है और इसी के आधार पर कर्मचारी की pension की गणना की जाती है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद ये लिमिट है आपका पंद्रह हज़ार रुपये का, उससे हटा दिया जाएगा और बीस हज़ार रुपये की लिमिट है वो लागू की जाएगी। अगर ऐसा होता है तो ईपीएफओ की कर्मचारी मासिक pension आपको कम से कम एक हज़ार रुपये की जगह मिलती थी मिनिमम, आपको मिनिमम जो अब आपको आठ हज़ार पाँच सौ रुपये तक भी देखने को मिल सकती है। इस तरह की जानकारी मिली है कि आपको pension देखने को मिलेगी इस तरह की आठ हज़ार पाँच सौ रुपये तक की। लेकिन इस तरह की अनुमान लगाया जा रहा है जिसमें कि कोई भी ऐसा घोषणा अभी तक नहीं हुआ है। सीबीटी की बैठक को लेकर भी जानकारी मिली है कि सीबीटी का इसको लेकर ऐलान हुआ है, तो ईपीएफओ के द्वारा ऐसा कोई भी आधिकारिक आपकी pension को लेकर कोई भी नोटिस भी जारी नहीं किया गया है। ये सारी जानकारी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार होने वाली है। कोई भी आपकी pension की बढ़ोतरी को लेकर फिलहाल ऐसी घोषणा नहीं हुई है कि आपकी pension इतनी बढ़ेगी या फिर आपका सेल लिमिट है बीस हज़ार रुपये हो जाएगा या फिर इक्कीस हज़ार रुपये या फिर पच्चीस हज़ार रुपये लागू हो जाएगा। तो इस तरह की कोई भी आधिकारिक सुप्रीम कोर्ट और ईपीएफओ से और सरकार से घोषणा जारी नहीं हुई है। इस तरह की जानकारी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बताई जा रही है कि यह लिमिट लागू हो सकती है, लेकिन लागू अभी तक नहीं की गई है। और अगली बड़ी अपडेट आ रही है केंद्रीय कर्मचारियों के डीए से जुड़ी, तो डीए आपको कितना मिलेगा? अब छमाही का जो डीए पहला जनवरी के अंदर आपको इसके अंदर देखने को मिलेगी, जो बढ़ोतरी को लेकर ऐलान होने की उम्मीद की जा रही कि छब्बीस जनवरी तक यह भी कंफर्म हो जाएगा। तो वैसे में अगर बात करें आपका डीए जो कितना बढ़ेगा, जिसको लेकर राष्ट्रपति का मोहर लग चुकी है, इस तरह की जानकारी बताई जा रही है, लेकिन ऐसा कोई भी फिलहाल राष्ट्रपति के द्वारा आपकी डीए को लेकर कंफर्म मोहर नहीं लगी है। और देश के लाखों कर्मचारियों को इस महीने के महँगाई भत्ते में बढ़ोतरी का बेसब्री से इंतजार है, वो जल्द उनका पूरा होने वाला है। उनका इंतजार की घड़ी अब खत्म होने वाली जल्द, क्योंकि सरकार ने घोषणा की है कि इकतीस जनवरी को डीए की बढ़ोतरी को से जुड़ी खबर मिलने वाली है। एक रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि इकतीस जनवरी के बाद महँगाई भत्ता शून्य पर पहुँच जाएगा, यानी कि आपका डीए जो कि पचास फीसदी होने के बाद शून्य किया जाता है, तो पचास या इक्यावन फीसदी आपका डीए मिलेगा और कर्मचारियों की बेसिक सैलरी में उसी हिसाब से बढ़ोतरी होगी। आइए विस्तार से पूरी खबर को जानते हैं। तो अगले कर्मचारियों के लिए दस दिन जो अगर कहें तो दस दिन अभी बचा ही नहीं है इस महीने के, तो इकतीस जनवरी तक का इंतजार आपको रहेगा। इस दिन कर्मचारियों को मिलेगा पहली बड़ी खुशखबरी इस साल की। तो महँगाई भत्ते में डीए के नए आंकड़े जारी होंगे, भाई फिर आपको जो छह का डीए मिलेगा। तो अच्छी खबर ये होने वाली कि पचास फीसदी आपका महँगाई भत्ता लगभग तय बताया जा रहा है, क्योंकि आखिरी आंकड़े तक देखा जाए तो आपका नवंबर तक का आंकड़ा जारी हो चुका था, जिसमें कि एआईसीपीआई का इंडेक्स अच्छा खासा ग्रोथ के साथ था, जिसमें कि आपका जैसा कि बात करें उनचास फीसदी के ऊपर यानी कि तकरीबन था, जिसके बाद यानी कि अगर बात करें एक महीने का और भी दिसंबर का आंकड़ा बताना बाकी था, जिसमें कि आंकड़ा वो भी आ जाएगा, जिसके बाद पचास या इक्यावन फीसदी तक का पचास फीसदी तो कंफर्म आपका डीए बढ़ोतरी को लेकर माना जा रहा है। और लगभग अनुमान ऐसा है कि एक महीने का आंकड़ा और भी आना बाकी है, जिसके बाद इक्यावन फीसदी तक भी आपका डीए बढ़ सकता है।
तो एआईसीपीआई को अगर देखा जाए तो जिसमें की पुष्टि हो गई है कि एक जनवरी 2024 से आपका पचास फ़ीसदी महँगाई भत्ता मिलेगा, लेकिन इक्यावन फ़ीसदी को भी नकारा नहीं जा सकता क्योंकि दिसंबर की आईसीपी इंडेक्स के अभी तक आंकड़े वो जारी नहीं हुए। यदि सूचकांक की तेज़ी से आगे ये बढ़ता है, ये यानी कि आंकड़ा तो फिर मुद्रास्फीति भत्ता और अंत तक यानी कि जो यानी कि जनवरी के अंत तक आपका इक्यावन फ़ीसदी तक भी अनुमान है कि डीए को लेकर ऐलान हो सकता है। मौजूदा रुझानों पर नज़र डालें तो पचास फ़ीसदी की बात आपकी डीए को लेकर पक्की मान सकते हैं आप। चार फ़ीसदी की बढ़ोतरी लगभग तय है। जनवरी तक इंतज़ार आप करें तो यह साफ़ होने वाला है। जनवरी के अंत तक यानी कि इकतीस जनवरी तक डीए को लेकर भी आपका आंकड़ा साफ़ होने वाला है कि आपको डीए कितना मिलेगा। तो अगर देखा जाए तो डीए को लेकर इस तरह की आपके लिए अपडेट होने वाली है। अब बात करेंगे आपकी ओपीएस से जुड़ी भी लेटेस्ट अपडेट बताई जाए कि आपका ओपीएस फिर से बहाल होगा या फिर आपकी एनपीएस में संशोधन होगा, आखिरी पूरा फैसला क्या है। बजट 2024 के अंदर भी कर्मचारियों को बड़ी खुशखबरी मिलेगी। जो एनपीएस के पेंशन धारक ओपीएस की बहाली को लेकर मांग करे तो बजट 2024 के अंदर रियायतें बढ़कर आपको बता देगी एनपीएस को और भी आकर्षक बना सकती है सरकार। पीएफआरडीए की नियोक्ता के योगदान पर छूट की भी मांग की गई है। तो पेंशन फंड नियामक एवं विकास प्राधिकरण पीएफआरडीए ने नियोक्ता के योगदान के लिए कर के मोर्चे पर कर्मचारी भविष्य निधि यानी कि कार्यालय ईपीएफ के साथ समानता की भी मांग की है। इस संबंध में कुछ घोषणाएँ अंतरिम बजट में किए जाने की भी उम्मीद की जा रही है। केंद्र सरकार पिछहत्तर वर्ष से अधिक उम्र के जो वरिष्ठ नागरिक है उनके लिए योगदान एवं निकासी पर कर की रियायतें बढ़ाकर राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली को भी और अधिक आकर्षक बना सकती हैं। पेंशन फंड नियामक एवं विकास प्राधिकरण पीएफआरडीए ने नियोक्ताओं के योगदान के लिए कर के मोर्चे पर कर्मचारी भविष्य निधि कार्यालय के साथ समानता की भी मांग की है। इस संबंध में कुछ घोषणाएँ अंतरिम बजट में किए जाने की पेंशनर्स की पेंशन को लेकर उम्मीद की जा रही है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जो एक फरवरी को बजट पेश करेगी, जो कि अंतरिम बजट आपके लिए होने वाला है और वैसे में ये यानी कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा छठा बजट पेश होने वाला है, जिसके अंदर कर्मचारियों की काफी उम्मीदें हैं पेंशन को लेकर, जिसमें कि ओपीएस की मांग को लेकर हो या फिर ईपीएस की पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर तमाम जो पेंशन की मांगे है जिसको लेकर उम्मीद की जा रही है कि आपको बता दिया जाए कि अभी जो नियोक्ता के योगदान में भी असमानता है, वर्तमान में जो एनपीएस में जो नियोक्ता है उनके योगदान को लेकर भी असमानता बनी हुई है। एनपीएस में जो कॉर्पोरेट के मूल वेतन और महँगाई भत्ते के दस फ़ीसदी तक के योगदान को कर से छूट दी गई है। ईपीएफओ के मामले में ये बारह फ़ीसदी है। सालाना हिस्से को कर मुक्त करने की भी मांग की है। डेलोय का कहना है कि एनपीएस के ज़रिए दीर्घकालिक बचत को बढ़ावा देने के लिए इसे ब्याज और पेंशन के साथ शामिल किया जा सकता है। साथ ही कर बोझ कम करने के लिहाज से एनपीएस के सालाना हिस्से को पचहत्तर वर्ष की आयु के जो पेंशन धारक है उनके लिए कर मुक्त किया जाना चाहिए। नई टैक्स व्यवस्था में भी ये मिलेंगे राहत आपको। तो नई जो टैक्स व्यवस्था है जिसमें कर व्यवस्था में एनपीएस के योगदान पर कर छूट देने की भी मांग उठी है और अभी आयकर कानून के धारा अस्सी सीसीडी वन बी के तहत एनपीएस में पचास हजार रुपए तक के योगदान पर पुरानी पेंशन व्यवस्था में छूट मिलती है और देखा जाए तो नई कर व्यवस्था में ये प्रावधान नहीं है। तो फ़िलहाल आपकी ओपीएस एनपीएस से जुड़ी इस तरह की अपडेट होने वाली है। अगर आप भी पेंशन जुड़ी इस तरह की रोजाना नई ताजा अपडेट पाना चाहते हैं तो फ़िलहाल अगर देखा जाए ओपीएस की बहाली के पक्ष में सरकार नहीं है, एनपीएस के संशोधन को लेकर या फिर एनपीएस को और भी आकर्षक बनाने को लेकर अपडेट मिल रही है, तो इस तरह की जानकारी होने वाली है आपके लिए आज दिन भर की।